हेलो बच्चों, लालच लालच एक बुरी बला है। क्या आप जानते हैं बच्चों, हमें कभी किसी भी चीज़ को लेकर लालच नहीं करना चाहिए। लालच का परिणाम कैसा होता है, आइए देखते हैं इस कहानी में कि लालच का परिणाम कितना बुरा होता है और हमें लालच क्यों नहीं करना चाहिए। एक बार की बात है, एक बार एक गांव में दो किसान रहते थे। एक का नाम था Ramgopal और दूसरे का नाम था Tejpal. पूरे गांव में केवल ये दोनों किसान ही आलू की खेती करते थे। Ramgopal बहुत ही सीधा साधा इंसान था और Tejpal बहुत ही शातिर दिमाग का था। आलू उगाने के बाद वे दोनों शहर जाकर आलू बेचते और अपनी जीविका चलाते। दोनों बहुत खुश थे। एक बार आलू की पैदावार बहुत अच्छी हुई। दोनों शहर गए और आलू बेचने लगे। Ramgopal के आलू बिकने लगे, जबकि Tejpal के आलू कम बिके, जिससे Tejpal जलन महसूस करने लगा। घर जाकर भी उसकी पत्नी उससे झगड़ा करती, क्योंकि वह आलू की बिक्री पूरी बिक्री नहीं कर पा रहा था। क्योंकि Tejpal बहुत शातिर था और वह जानता था कि आलू की मांग भी बहुत बढ़ रही है। उसके दिमाग में एक चालाकी आई। उसने अपनी पत्नी से कहा कि अगर वह उसका साथ दे तो वे मालामाल हो सकते हैं। बस फिर क्या था, उसी रात को दोनों पति पत्नी ने मिलकर Ramgopal के खेत के सारे आलू चुरा लिए और ताकि उन पर कोई शक ना हो इसलिए उसने अपने खेत के आलू भी निकाल लिए, ताकि कोई भी उन पर शक ना कर सके। और उसके बाद उन्होंने सारे आलू अपने store house में छुपाकर रख दिए। दोनों बहुत खुश थे क्योंकि अब गांव में केवल Tejpal ही आलू बेचेगा और वह जो चाहे दाम लगा सकता है। अगले दिन जब सुबह हुई, Ramgopal आया। जैसे ही उसने अपने खेत देखे, वो चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा। उसके चिल्लाने की आवाज़ सुनकर Tejpal आया और वह भी रोने लगा, क्योंकि दोनों के खेत खाली थे। Ramgopal ने कहा कि जिसने भी यह काम किया है वे कभी खुश नहीं रह पाएगा, क्योंकि किसी का दिल दुखाना, किसी के साथ बुरा करना अच्छी बात नहीं है।
दोनों ने रोते रोते कहा कि अब आलू बेचने नहीं जाएंगे। तब Tejpal कुछ सब्जियां लेकर शहर चला गया ताकि आलू की डिमांड का पता चल सके। उधर पूरी मंडी में आलू ना होने की वजह से हाहाकार मचा हुआ था। बिना आलू के कोई सब्जी कैसे बने? Tejpal बहुत खुश होकर घर आया। पत्नी से बोला कि कुछ दिन मंडी नहीं जाऊंगा, आलू का रेट और बढ़ेगा, फिर ज़्यादा दाम में बेचूंगा। यह सोचकर वह एक सप्ताह के लिए घर पर ही रुक गया। उधर Ramgopal ने दोबारा आलू बो दिए और आलू की पैदावार का इंतज़ार करने लगा। इसी बीच आलू की डिमांड बढ़ती चली गई। आठ दस दिन के बाद Tejpal फिर थोड़ी सी सब्जी लेकर मंडी चला गया। सभी लोग आलू ढूंढ रहे थे। Tejpal ने कहा कि मैं आलू ला सकता हूँ, पर सत्तर रुपये किलो दूंगा। अब तीस रुपये किलो आलू सत्तर रुपये किलो में मिलेगा, यह सुनकर लोग हैरान हो गए। परंतु उनके पास कोई चारा नहीं था, बिना आलू के सब्जी नहीं बन पा रही थी। बस फिर क्या था, सभी लोगों ने सत्तर रुपये किलो आलू खरीदने के लिए तैयार हो गए। Tejpal भागा भागा घर गया और store house खोलकर आलू निकालने लगा। परंतु ये क्या हुआ, जैसे ही दरवाज़ा खोला सारे आलू चूहे खा चुके थे और कुछ आलू खराब हो चुके थे। बस फिर क्या था, यह सीन देख के वो फूट फूट कर रोने लगा। उसने सोचा कि अगर वह लालच नहीं करता तो यह सब ना होता। उतने में ही Ramgopal की आलू की पैदावार भी हो चुकी थी। वह आलू लेकर शहर गया और बेचकर आया। Tejpal सिवाय पछताने के कुछ नहीं कर पाया। तो बच्चों, हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। लालच का परिणाम अच्छा नहीं होता। भगवान सब देखता है और सब्र का फल हमेशा मीठा देता है।